के इस वीडियो में जो हम लोग जितने भी क्वेश्चन करने वाले हैं ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है, तो बहुत ही ज़्यादा vvi क्वेश्चन है। सारे प्रश्नों को जवाब आप लोगों को देना है। तो सभी लोग चलिए रेडी हो जाइए और कमेंट तेजी में कीजिएगा। पहला प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में सोचने वाली ऊतक कौन है? ऑप्शन नंबर ए पेशी ऊतक, बी है एपिथेलियल ऊतक, सी है संयोजी ऊतक, डी है तंत्रिका ऊतक। और आप लोगों के लिए छोटा-छोटा वीडियो डाल रहे हैं, दस मिनट का वो सारा वीडियो देखिएगा। मोस्ट vvi क्वेश्चन है, सारा क्वेश्चन वहीं से पूछेगा, ठीक है। और इससे भी सारा क्वेश्चन डायरेक्ट डिट्टो लड़ जाएगा आपको, एक भी प्रश्न छूटेगा नहीं। तेजी में सभी लोग कमेंट, कमेंट करते रहिए। तो पहला जो प्रश्न है इसका सही जवाब हो जाएगा, मनुष्य के शरीर में सोचने वाली ऊतक कौन होती है? तो तंत्रिका ऊतक, ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, तंत्रिका ऊतक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं। मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन है? ऑप्शन नंबर ए है प्रमस्तिष्क, बी है मध्य मस्तिष्क और सी है सेरी, सेरिबलम, डी है इनमें से कोई नहीं। तेजी में कमेंट कीजिए। शहजाद अंसारी, तारा प्रवीण, गुलनाज खातून, तेजी में कमेंट करते रहना है। तारा प्रवीण, गुलनाज खातून सभी लोग कमेंट कर रहे हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग जो होता है वह प्रमस्तिष्क, जिसको हम लोग सेरे सेरिब्रम कहते हैं, सेरिब्रम, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखेंगे। तीसरा नंबर, थायराइड ग्रंथि उपस्थित होती है। ऑप्शन नंबर ए वृक्क के पास, बी है ट्रेकिया के दोनों ओर, सी है आमाशय के पास, डी है इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा कि थायराइड ग्रंथि उपस्थित होती है। तेजी में कमेंट करना है कि थायराइड ग्रंथि उपस्थित होती है कहाँ पर, तेजी में कमेंट करना है। ऑप्शन नंबर ए वृक्क के पास, बी ट्रेकिया के दोनों ओर, सी है आमाशय के पास, डी है इनमें से कोई नहीं, डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए वीडियो क्वालिटी आप लोग की अच्छी है, आवाज भी आ रहा, सभी चीज हो रहा था। तीसरा नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। थायराइड ग्रंथि जो उपस्थित होती है वह ट्रेकिया के दोनों ओर, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग चौथा नंबर देखेंगे। निम्न विकल्पों में कौन जो है मैनिजीज नहीं होते हैं? मैनिजीज, मैनिजीज है। ऑप्शन नंबर ए सेरिब्रोस्पाइनल द्रव, बी है पिया, पियामीटर, डी है ड्यूरामीटर, डी है एरेक्नोमीटर। तेजी में कमेंट कीजिएगा। तारा प्रवीण, गुलनाज खातून, प्रिंस, तेजी में कीजिए कि निम्न विकल्पों में कौन जो है मैनिजीज नहीं है। तो चौथा नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। प्रिंस का बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखेंगे। मेरी मेरु रज्जु निकलता ऑप्शन नंबर ए प्रमस्तिष्क से, बी अनुमस्तिष्क से, सी पॉन्स से, डी है मेडुला से। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि मेरु रज्जु निकलता है कहाँ से।
तेजी में कमेंट कीजिए, मोस्ट vvi क्वेश्चन है, डायरेक्ट आपके एग्जाम में यही प्रश्न पूछा जाएगा। कई बार ये प्रश्न पूछा हुआ है, 2019 में भी ये प्रश्न आया था। तो 5 नंबर प्रश्न, गुलनाज खातून, तारा प्रवीण, शहजाद खान, सॉरी प्रिंस, सभी लोग कमेंट कर रहे हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा, मेरु रज्जु निकलता है कहाँ से? तो मेडुला से। ऑप्शन नंबर डी याद रखिएगा, ये पूछा हुआ है आपके एग्जाम में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डिट्टो यही क्वेश्चन पूछेगा 100%, याद रखिएगा। इनमें से कौन पादप हार्मोन है? पादप हार्मोन ऑप्शन नंबर ए इंसुलिन, बी थायरोक्सिन, सी है एस्ट्रोजन और डी है साइटोकिनिन। तेजी में कमेंट करते रहना सभी को कि इनमें कौन जो है पादप हार्मोन है। इनमें कौन पादप हार्मोन है, एक बार तेजी में सभी लोग कमेंट कीजिए। चलिए गुलनाज खातून, तारा प्रवीण, शहजाद अंसारी, प्रिंस, सभी लोग कमेंट कर रहे थे। तेजी में बताइएगा, ये प्रश्न बहुत ज़्यादा बार पूछा हुआ प्रश्न है, मोस्ट vvi 100% लड़ने वाला प्रश्न है ये। तो 6 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पादप हार्मोन कौन है? साइटोकाइनिन, वृद्धि के लिए सहायक होता है। नेक्स्ट, ग्लूकोज के अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? देखिए ये प्रश्न बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है, ये 2022 में भी पूछा हुआ प्रश्न है। तेजी में ऑप्शन नंबर ए 4, बी 6, सी 8, डी 12। तेजी में कमेंट करते रहिए कि ग्लूकोज के अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं। संजीत यादव, गुलनाज खातून, तारा प्रवीण, शहजाद अंसारी, सभी लोग तेजी में कमेंट कर रहे हैं। तो 7 नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Option number B, option, option number B बिल्कुल सही जवाब होगा। C six H twelve O six formula होता है किसका? तो ग्लूकोज का, याद रखिएगा सभी लोग। नेक्स्ट, मनुष्य के सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है। Option number A cerebrum, B है ध्रुवनेंद्रिया पाली, सी है डाई एनसीफेलान और डी है ऑप्टिक पाली। तेजी में कमेंट करना है सभी को कि मनुष्य के सूंघने की क्षमता को नियंत्रित कौन करता है।
गुलनाज खातून, अकमल हुसैन, शहजाद अंसारी, प्रिंस, सभी लोग तेजी में कमेंट कीजिए। और आप लोग के लिए छोटा छोटा वीडियो दस मिनट का डाल रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वो प्रश्न चुन चुन कर ला रहे हैं, उसको बहुत ज़्यादा खोज खोज कर ला रहे हैं और डाल रहे हैं आप लोग के लिए। सारे सब्जेक्ट का वीडियो डालेंगे, Hindi, maths, English, science, Sanskrit सभी का वीडियो बना रहे हैं। तो आठ नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब होगा मनुष्य की सूंघने की क्षमता को कौन नियंत्रित करता है? Option number B, option number B बिल्कुल सही जवाब होगा, ध्रुवनेन्द्रिया पाली, ठीक है, ध्रुवनेन्द्रिया पाली। नौ नंबर प्रश्न, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कमेंट कीजिए तो सभी लोग एक बार। ऑप्शन नंबर ए है सेरिबलम, बी है सेरिब्रम, सी है थायराइड, डी है पिट्यूटरी। तेजी में एक बार कमेंट करना है और बताना है कि मनुष्य के ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण कौन करता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, डायरेक्ट पूछेगा आपके एग्जाम में। और दोस्तों में खूब शेयर कीजिए, आप लोग का समय अब बहुत ही कम है, छः दिन मात्र बचा है, ज़्यादा नहीं, छः से सात दिन बचा। सात दिन हम नहीं बोलेंगे, छः दिन इसलिए बोलते हैं कि आप लोग को जाना भी पड़ेगा, एक दिन ट्रेवलिंग में ही हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग का समय बहुत कम बचा है, तो तेज़ी में कमेंट कीजिए, सभी प्रश्नों का जवाब दीजिए और जितने भी वीडियो डाल रहे हैं सारा वीडियो को देखिएगा, एक भी वीडियो को छोड़ना नहीं है। तो नौ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो सेरिब्रम, सेरिब्रम याद रखिएगा। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, option number A liver, B अग्नाशय, सी अंडाशय, डी एड्रिनल। देखिए आप लोग का ट्रिक का वीडियो बन के रेडी हो चुका है और आपको ट्रिक बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा ट्रिक बनाए हैं आप लोग को। पहला चैप्टर जो यूरोप में राष्ट्रवाद है उसका ट्रिक बन चुका है और आपको डायरेक्ट याद हो जाएगा। जितना भी पहला चैप्टर का डेट है, लगभग सत्रह अठारह डेट है, वो सारा एक बार में आपको याद हो जाएगा। तो दस नंबर जो प्रश्न है कि मनुष्य के सबसे बड़ी ग्रंथि संजीत, शहजाद अंसारी, गुलनाज, तारा प्रवीण, एमडी अकमल हुसैन, प्रिंस। तो दस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर जो है मनुष्य के शरीर के सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? तो लीवर, लीवर इसका सही जवाब है, लीवर। अग्नाशय नहीं होगा, बी बता रहे हैं प्रिंस। ग्यारह नंबर प्रश्न, मनुष्य में मादा जनन अंग किस हार्मोन का स्राव होता है? Option number A progesterone, B oestrogen, D है रिलैक्सिन, डी इनमें से सभी। तेजी में कमेंट कीजिएगा और दोस्तों में भी शेयर करते रहना है। एक बार वीडियो को सभी लाइक लोग लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, तेजी में कमेंट करते रहिए। अकमल हुसैन ए, शहजाद अंसारी, तारा प्रवीण। तो ग्यारह नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। बारह नंबर प्रश्न, मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है? ऑप्शन नंबर ए है अग्र मस्तिष्क, बी है मध्य मस्तिष्क, सी है अनुमस्तिष्क, डी इनमें से सभी। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा कि मस्तिष्क का कौन सा भाग जो है संतुलन का अनुरक्षण करता है। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए।
तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। तारा प्रवीण, अकमल हुसैन, शहजाद अंसारी, प्रिंस, गुलनाज खातून जी, सभी लोग कमेंट कर रहे हैं। तो बारह नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर के संतुलन का अनुरक्षण करता है? तो अनुमस्तिष्क। तेरह नंबर प्रश्न, तंत्रिका तंत्र से प्राप्त सूचना के अनुसार अनुक्रिया करने वाला अंग है। ऑप्शन नंबर ए अभिवाही अंग, बी है ग्राही अंग, सी लक्ष्य अंग, डी इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइए कि तंत्रिका तंत्र से प्राप्त सूचना के अनुसार अनुक्रिया करने वाला अंग कौन है। गुलनाज खातून, शहजाद अंसारी, प्रिंस। कल से आप लोग का बहुत ज़्यादा वीडियो डलेगा, हर घंटे घंटे वीडियो डलेगा, ठीक है। हर घंटा में दस मिनट का वीडियो रहेगा लगभग, हर एक डेढ़ घंटा दो घंटा पे, क्या कि वीडियो बहुत तेजी में बना रहे हैं क्योंकि आप लोग का एग्जाम बहुत नज़दीक समय है, ठीक है। कल साढ़े सात बजे सुबह में लाइव होगा, ठीक है, साढ़े सात बजे लाइव होगा, साढ़े सात बजे लाइव, चार बजे लाइव और आठ बजे, दोनों तीन टाइम कल लाइव होगा, ठीक है। सभी लोग तैयार रहिएगा। तंत्रिका तंत्र से प्राप्त सूचना के अनुसार अनुक्रिया करने वाला अंग कौन है? साढ़े सात में आप लोग का गणित का लाइव होगा, साढ़े सात में। तो तेरह नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। तंत्रिका तंत्र से प्राप्त सूचना के अनुसार अनुक्रिया करने वाला अंग है ऑप्शन नंबर ए अभिवाही अंग, ऑप्शन नंबर ए। चौदह, सूचनाओं और चेतना का भंडारण इस अंग में होता है। ऑप्शन नंबर ए आंख में, बी अभिवाही अंग में, सी मस्तिष्क में, डी इनमें से कोई नहीं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और वीवीआई है, डायरेक्ट आपके एग्जाम में छपने वाला है। तो एक बार तेजी में कमेंट कीजिए कि इसका क्या जवाब होगा। सूचनाओं और चेतना का भंडारण किस अंग में होता है? डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। सारा प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टोटल अभी हम 142 प्रश्न करवाने वाले हैं, 142 प्रश्न। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि आखिर क्या इसका सही जवाब होगा। 142 प्रश्न का हम पीडीएफ दो दिनों से बना रहे थे, ठीक है। तो तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा। ये वीडियो आप लोग को इसलिए लाए हैं कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दो एक सौ बयालीस प्रश्न है टोटल इसमें, और सारा प्रश्न दो से अधिक बार पूछा है। तो चौदह नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। सूचनाओं और चेतना का भंडारण इस अंग में होता है तो मस्तिष्क में, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न, न्यूरॉन में केंद्रक कहाँ उपस्थित होता है? ऑप्शन नंबर एक कोशिका काय, बी है एक्सॉन और सी है द्रुमिका और डी है इनमें से कोई नहीं। न्यूरॉन से एक प्रश्न आपका हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, याद रखना है सभी को कि आखिर इसका जवाब क्या होगा।
सुबह में कल मैथ का क्लास होगा आप लोग का, ठीक है। मैथ का सब्जेक्टिव प्रश्न केवल करवाएँगे, मैथ का सब्जेक्टिव प्रश्न, सारे सब्जेक्टिव प्रश्न को आपको एक बार समझा देंगे कि जो पूछा गया है वो सब्जेक्टिव प्रश्न समझा देंगे। साढ़े सात, देखिए लाइव के समय में किसी को कॉल नहीं करना, ठीक है। तो पंद्रह नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? न्यूरॉन में केंद्रक न्यूक्लियस कहाँ उपस्थित होता है? तो पंद्रह का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, कोशिका काय में, कोशिका काय में। नेक्स्ट सोलह नंबर प्रश्न देखिए, शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 2022 में पूछा हुआ प्रश्न है, 2019 में पूछा हुआ प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट में बत-, नेक्स्ट प्रश्न का आप लोग जवाब दीजिए कि शरीर में तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है, डायरेक्ट पूछेगा आपके एग्जाम में। देखिए आज हम किसी से ज़्यादा बात बात नहीं करेंगे, आप लोग बात मत कीजिए, डायरेक्ट जवाब दीजिए। टोटल हमने आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट 142 प्रश्न लाया है, तो आप लोग ज़्यादा बात कीजिएगा तो क्लास लंबा हो जाएगा और मेरा भी डाटा खत्म होगा, इसके कारण रात में लाइव नहीं हो पाएगा। तो टोटल 142 प्रश्नों का आप लोग सारे लोग जवाब दीजिए। तो शरीर में तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? तारा प्रवीण ए बता रहे हैं, प्रिंस बी। तो 16 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा, हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस एक ग्रंथि है, यहीं पर क्या होता है, शरीर का तापक्रम नियंत्रित होता है, ऑप्शन नंबर डी। 17 नंबर प्रश्न, मनुष्य के मस्तिष्क के की सबसे बाहरी झिल्ली कौन है? Option number A dura dura mater, B pia mater, C है एरकनवाइड मीटर, डी है इनमें से कोई नहीं। तेजी में कमेंट कीजिएगा। अभी बस प्रश्न का जवाब दीजिए, कोई बात नहीं होगा। बस टोटल हम लोग आज 142 प्रश्न का भी टारगेट है। टोटल हम 150 क्वेश्चन बनाने वाले थे, लेकिन 142 प्रश्न ही बनाए, तब तक आप लोग का 4 बज गया, ठीक है। अभी सुबह से बस ये दो दिन से, कल से ही पीडीएफ कम बना रहे हैं, कल 12 बजे रात से ही पीडीएफ ये बना रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग तेजी में कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो 17 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मनुष्य के मस्तिष्क के सबसे बाहरी झिल्ली कौन होता है? तो ड्यूसामीटर, याद रखिएगा, ड्यूसमीटर। 18, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहती है। ऑप्शन नंबर ए ग्लूकान के कारण, बी इंसुलिन के कारण, सी है गैस्ट्रिन के कारण और डी है सोमो सोमोटोस्टिनिन के कारण। तेजी में कमेंट कीजिए कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित नियंत्रित रहती है। सोचे थे कि आपको एग्जाम के समय करवाएँगे, लेकिन एग्जाम के समय में करवा कर क्या फायदा होगा, इसीलिए पहले आप लोग को करवा देंगे ताकि आप लोग ये सारे प्रश्नों पर पकड़ बना लीजिएगा। तो कमेंट कीजिए कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहती है।
एक बार सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग ज्वाइन हो जाए और इस क्लास का लाभ उठा पाए। तो 18 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, इंसुलिन के कारण, इंसुलिन के कारण। नेक्स्ट 19 नंबर प्रश्न, हमारे शरीर में विभिन्न जैविक कार्यों का नियंत्रण होता है। ऑप्शन नंबर ए तंत्रिका द्वारा, बी रसायनों द्वारा, सी तंत्रिका एवं रसायनों दोनों के द्वारा, डी है इनमें से कोई नहीं। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग कि हमारे शरीर में जैविक कार्यों का नियंत्रण, जैविक कार्यों का नियंत्रण कहाँ होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कमेंट करते रहिए सभी लोग। और आप लोग के लिए जितना भी वीडियो डाल रहे हैं, ग्रुप में भेज रहे हैं, कम से कम सारा वीडियो को आप लोग देखिए, सारा वीडियो को, क्योंकि हम वही वीडियो अभी ला रहे हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए डायरेक्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको 400 प्लस लाने में सहायक है। तो 19 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। हमारे शरीर में विभिन्न जैविक कार्यों का नियंत्रण कौन करता है? तो तंत्रिका एवं रसायनों दोनों करते हैं। 20 नंबर प्रश्न देखिएगा, मस्तिष्क का कौन सा भाग हृदय स्पंदन तथा श्वसन, श्वसन की गति दर को नियंत्रित करता है? Option number A cerebrum, B medulla, C है सेरिबेलम और डी है डाइनो डाइनस फेलोन। तेजी में फॉलोन है लिखा हुआ, तेजी में एक बार कमेंट कीजिए, दोस्तों में शेयर करते रहिएगा। प्रिंस भी, अकमल, संजीत यादव, चलिए तेजी में कमेंट कीजिएगा तो मैं फटाफट चैट पढ़ लूँगा, लेकिन ज़्यादा लेट कीजिएगा तो नहीं। तो 20 नंबर जो प्रश्न है, मस्तिष्क का कौन सा भाग हृदय स्पंदन तथा श्वसन की गति को नियंत्रित करता है? तो 20 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, मेडुला याद रखिएगा, कौन? तो मेडुला करता है। नेक्स्ट 21 नंबर प्रश्न, निम्न में कौन हार्मोन कोशिका दीर्घन एवं विभाजन में मदद करता है? Option number A auxin, B gibberellin, C cytokinin, D इनमें से सभी। तेजी में एक बार सभी लोग कमेंट कीजिए, मैं थोड़ा नोटिफिकेशन बंद कर देता हूँ, कॉल वॉल लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो 21 नंबर जो प्रश्न है, निम्न में कौन हार्मोन, निम्न में कौन हार्मोन कोशिका दीर्घन एवं विभाजन में मदद करता है? तो तारा प्रवीण, गुलनाज खातून, अकमल हुसैन, प्रिंस, सभी लोग तेजी में कमेंट कीजिए, तेजी में। संजीत यादव, चलिए बहुत अच्छा। 21 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें से सभी हार्मोन जो है कोशिका दीर्घन एवं विभाजन में मदद करता है। 22 नंबर, निश्चल कणिकाएं कहाँ पाई जाती है? Option number A cyton, B axon और सी है सूत्र युग्मन गांठें और डी है सिनेप्स। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि निश्चल कणिकाएं कहीं कहाँ पाई जाती है।
जितने लोग ज्वाइन है एक बार मुझे मैसेज कीजिएगा व्हाट्सएप ग्रुप पे, सभी अपने नाम के साथ, सभी अपने नाम के साथ मुझे मैसेज कीजिएगा, ठीक है। तो 22 नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए, निश्चल कणिकाएं कहाँ पाई जाती है? अकमल हुसैन, गुलनाज खातून, प्रिंस, सभी लोग कमेंट कर रहे हैं, संजीत यादव, वैसे ही कमेंट मुझे मैसेज कीजिएगा सभी लोग, आप लोग से वहाँ पे बात कर लेंगे हम, ठीक है। सबका नंबर पर्सनली सेव करना है, ठीक है। तो 22 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए साइटॉन। साइटॉन जो है क्या निश्चल कणिकाएं में पाई जाती है, निश्चल कणिकाएं में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए 23 नंबर, यहाँ पे नहीं करना है, यहाँ पे नहीं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा मुझे। 23 नंबर प्रश्न, दोनों सेरिबल हेमिस्फीयर को जोड़ने का काम कौन करता है? Option number A corpus callosum, B है टेम-, टेम्पोरल लोब, सी है पेराइटल लोब, डी है ऑक्सीपिटल लोब। बिल्कुल तारा प्रवीण, 8 बजे भी क्लास होगा। संजीत यादव, तारा प्रवीण, प्रिंस, गुलनाज खातून, संजीत यादव। चलिए तो 23 नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। दोनों सेरिबल हेमिस्फीयर को जोड़ने का काम कौन करता है? तो कॉम-, कॉर्पस कैलोसम, क्या कॉर्पस कैलोसम। शहजाद अंसारी का भी सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट, स्मरण शक्ति का मुख्य केंद्र। देखिए स्मरण शक्ति का मुख्य केंद्र कौन है? VVI क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम में छपने वाला प्रश्न। टोटल आप लोग के लिए 142 प्रश्न लाए हैं, सारा प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यही सारे प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। कमेंट कीजिए कि स्मरण शक्ति का मुख्य केंद्र कौन है? संजीत यादव, अकमल हुसैन। चलिए 24 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सेरिब्रम। स्मरण शक्ति का मुख्य केंद्र सेरिब्रम। 25, निम्नलिखित में कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है? ऑप्शन नंबर ए बमन, बी चबाना, सी लार का आना, डी हृदय का धड़कना। तेजी में कमेंट कीजिए। आप लोग के लिए कुछ गेस प्रश्न भी दे रहे हैं, ठीक है। कुछ गेस प्रश्न सा-, साइंस का जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है उस सा-, सारा प्रश्न का आप लोग क्वेश्चन लिख के दे रहे हैं। क्वेश्चन बस होगा तो बोर्ड पर लिख के आपको दे देंगे, ठीक है। सारा प्रश्न को छाट रहे हैं, कम से कम 30 प्रश्न देंगे, उसी से सारा सब्जेक्टिव प्रश्न आना चाहिए आप लोगों को। पिछले बार भी दिए थे, कई स्टूडेंट ने 400 प्लस भी लाया था, ठीक है। 25 नंबर जो प्रश्न है इसमें अनैच्छिक क्रिया कौन नहीं है, नहीं की बात करना है। देखिए अनैच्छिक क्रिया कौन नहीं है, तो देखिए चबाना जो होगा क्या है, अनैच्छिक क्रिया नहीं है, यहाँ पर गलत है, ठीक है।
नेक्स्ट, अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र माना जाता है। अनैच्छिक क्रिया का जो नियंत्रण केंद्र किसे माना जाता है? मोस्ट वीवीआई कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम में इस बार भी पूछे जा सकते हैं। Option number A cerebrum, B medulla oblongata, oblongata इसको पढ़ा जाता है, अंग्रेजी में मेडुला ओब्लोंगेटा पढ़ा जाता है, यहाँ पर जो औक पढ़ा जाता है हिंदी में। और सी है ऑप्टिक, ऑप्टिक पाली, और डी है इनमें से सभी। एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा कि अनैच्छिक क्रियाओं का जो है नियंत्रण केंद्र किसे माना जाता है। देखिए एक दो क्वेश्चन जो होता है टाइप करने में गलती भी हो जा सकती है, तो उसको आप लोग थोड़ा देख लीजिएगा, ठीक है। संजीत यादव जी, अब कभी कभी क्या होता है कि ज़्यादा रात हो जाता है, टाइप करते करते नींद आता है, तो इधर से उधर एक दो क्वेश्चन में हो सकता है ऑप्शन में मिस्टेक हो जाता है, ठीक है। रात में टाइप करने में बहुत नींद आया रहता है, ऊपर से टाइप करते रहते हैं आप लोग के लिए। पूरा रात भर दो बजे तक पीडीएफ बनाए, फिर आज बनाए हैं, तब जाकर 142 क्वेश्चन आप लोग का आज बना है। तो 26 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र किसे माना जाता है? तो मेडुला ओब्लोंगेटा को सही जवाब हो जाएगा। 27, निम्न में सबसे महत्वपूर्ण ऑक्सीन कौन है? Option number A indole butyric अम्ल, बी है इंडाल थ्री पायरुविक अम्ल, सी है इंडाल एसिटिक अम्ल और डी है फिनाइल एसिटिक अम्ल। तो एक बार तेजी में कमेंट कीजिएगा और बताइएगा सबसे महत्वपूर्ण ऑक्सीन कौन है। देखिए इंसान से ही गलती होता है, अगर कोई भी प्रश्न में गलती लग रहा है तो उसको डायरेक्ट गूगल कीजिए, सर्च कीजिएगा, वहीं पे कंफ्यूजन क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। इंसान इंसान से ही गलती होता है, मशीन से भी गलती हो जाता है वहाँ पर, ठीक है। मशीन पे अगर आप गलत टाइप कीजिएगा तो गलत ही होगा। तो फिलहाल 27 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। महत्वपूर्ण ऑक्सीन कौन है? तो इंडाल एसिटिक अम्ल, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। संजीत यादव, अकमल हुसैन, चलिए प्रिंस का बिल्कुल सही जवाब था, शहजाद का भी सही है। 28, प्रकाश अनुवर्तन गति के अंतर्गत पौधा का कौन सा भाग आता है? ऑप्शन नंबर ए प्ररोह, बी पत्तियां, सी जड़ें, डी है ए एवं बी दोनों। तेजी में कमेंट कीजिएगा, प्रकाश अनुवर्तन गति के अंतर्गत पौधों का कौन सा भाग आता है? तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। एम डी अकमल हुसैन, तारा प्रवीण, शहजाद अंसारी और प्रिंस, सभी लोग कमेंट करें। तो 28 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा प्रकाश अनुवर्तन गति के अंतर्गत पौधा का कौन सा भाग आता है? तो ऑप्शन नंबर डी प्ररोह और पत्तियां आते हैं। ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों सही है, ठीक है।
उनतीस, पौधों की जड़ें गुरुत्वानुवर्तित होती है जबकि तने डैश गुरुत्वानुवर्तित होती है। जड़ किस तरह का होता है? ऑप्शन नंबर ए घनात्मक घनात्मक, देखिए जड़ होता है घनात्मक और तना ऋणात्मक घनात्मक, बी है ऋणात्मक घनात्मक, सी है घनात्मक ऋणात्मक, डी है ऋणात्मक ऋणात्मक। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि पौधे की जड़ें गुरुत्वानुवर्तित होते हैं जबकि तने गुरुत्वानुवर्तित होती है। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और vvi क्वेश्चन है, ठीक है। तो तेजी में एक बार कमेंट करके बताइए सभी लोग। तो उनतीस नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, पौधे की जड़। पौधे की जड़ जो होता है वह घनात्मक गुरुत्वानुवर्तित होता है जबकि तने जो होता है ऋणात्मक गुरुत्वानुवर्ती होता है, ठीक है। तीस नंबर प्रश्न देखिएगा, पराग नालिका के बीजांड के तरफ जाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? यह प्रश्न पूछा हुआ प्रश्न है 2022 का। बताइएगा कि पराग नालिका की बीजांड की तरफ जाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर ए जलानुवर्तन, बी है गुरुत्वानुवर्तन, सी है प्रकाश अनुवर्तन, डी है रासायनिक अनुवर्तन। तेजी में कमेंट कीजिए कि पराग नालिका के बीजांड की तरफ जाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तेजी में कमेंट करना है सभी को, पराग नालिका के बीजांड के तरफ जाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तेजी में एमडी अकमल हुसैन, संजीत, प्रिंस, एक भी प्रश्न आज छोड़ना नहीं है। एक सौ बयालीसों प्रश्न जो आप लोग के लिए लाए हैं सारे प्रश्न को आपको करना है। तो तीस नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पराग नालिका के बीजांड के तरफ जाने की प्रक्रिया को हम लोग रासायनिक अनुवर्तन कहते हैं। बस आप लोग क्वालिटी क्या कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा 240 पर देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा बहुत अच्छा दिखेगा। 240 पर भी बहुत अच्छा दिख रहा है, 144 पर भी समझ में आ रहा है, लेकिन 144 पे नहीं, 240 पर देख लीजिएगा आप लोग, 240 पे अगर ज़्यादा से ज़्यादा अगर 144 पे समझ में आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो 240 पे कीजिएगा, ज़्यादा क्वालिटी में नहीं रखना है। इकतीस, सबसे जटिल मस्तिष्क होता है ऑप्शन नंबर ए पशुओं का, बी जलीय जीवों का, सी मनुष्य का, डी पक्षियों का। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग कि सबसे जटिल मस्तिष्क, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट पूछेगा आपके एग्जाम में इस बार, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है सबसे जटिल मस्तिष्क। अगर आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं हम तो आप लोग को भी सारे प्रश्नों को जवाब जरूर देना है, ठीक है। तारा प्रवीण, प्रिंस, अकमल हुसैन, संजीत यादव। तो इकतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, सबसे जटिल मस्तिष्क कौन है? तो पशुओं का, ऑप्शन नंबर ए पशुओं का, ठीक है। नेक्स्ट बत्तीस, एड्रेनल ग्रंथि अधिवृक्क कहाँ उपस्थित होता है? तो ये प्रश्न को रट लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट इस बार पूछेगा। ऑप्शन नंबर ए वृक्क के नीचे, वृक्क के सामने, सी है वृक्क के ऊपरी सिरे पर, डी है इनमें से कोई नहीं। और मुझे आशा है कि इस चैनल के माध्यम से जो भी स्टूडेंट पढ़ रहे हैं सभी को देखिएगा सामाजिक विज्ञान में नब्बे प्लस मार्क रहेगा। सामाजिक विज्ञान हो, विज्ञान हो, इस दो सब्जेक्ट में सभी को नब्बे प्लस, नब्बे प्लस मार्क्स आना चाहिए, क्योंकि आप लोग को सामाजिक विज्ञान और विज्ञान में ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं है जो कि आप लोग को छोड़े होंगे। हर एक चैप्टर बाय चैप्टर करवा रहे हैं, करवा दिए हैं और मोस्ट इंपोर्टेंट सेलेक्टिव क्वेश्चन सभी ला रहे हैं आप लोग के लिए। तो बत्तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, एड्रेनल ग्रंथि कहाँ उपस्थित होता है? तो वृक्क के ऊपरी सिरे पर, option number C, option number C याद रखिएगा। यह अंडाणु एवं शुक्राणु बनने की क्रिया नियंत्रण करता है। कौन जो है अंडाणु बनने और अंडाणु एवं शुक्राणु बनने की क्रिया को नियंत्रण करता है? Option number A pituitary, B है थायराइड, सी है पाराथायराइड और डी है एड्रेनल ग्रंथि। कौन जो है अंडाणु एवं शुक्राणु बनने की क्रियाओं को नियंत्रित करता है? देखिए बहुत अच्छा, संजीत यादव, प्रिंस, अकमल हुसैन, तारा प्रवीण, सभी लोग तेजी में कमेंट कीजिए, एक बार दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो तैंतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, यह अंडाणु बनने एवं शुक्राणु बनने को नियंत्रित कौन करता है? तो पिट्यूटरी होगा, पिट्यूटरी। चौंतीस नंबर प्रश्न देखिएगा, मेरु रज्जु के आघात से क्या हो सकता है? ऑप्शन नंबर ए मधुमेह, बी घेघा, सी बौनापन, डी लकवा। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि मेरु रज्जु के आघात से क्या हो सकता है। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, डायरेक्ट आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और वीवीआई क्वेश्चन है। तेजी में, मेरु रज्जु के आघात से क्या हो सकता है? तो चौंतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मेरु रज्जु के आघात से क्या होता है? तो लकवा हो जाता है, लकवा, ठीक है। पैंतीस नंबर प्रश्न देखिए, पौधों में बाह्य उद्दीपनों के अनुसार गति करने की क्षमता क्या कहलाता है? बाह्य उद्दीपन के अनुसार गति करने की क्षमता क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर ए है प्रतिवर्तन, बी है ऐच्छिक क्रिया, सी है वृद्धि, डी है इनमें से कोई नहीं। तेजी में कमेंट कीजिएगा कि पौधों में बाह्य उद्दीपनों के अनुसार गति करने की क्षमता क्या कहलाती है।
तेजी में कमेंट करना है सभी को। तारा प्रवीण, प्रिंस, अकमल हुसैन, शहजाद अंसारी, सभी लोग कमेंट कीजिए। इन लोगों का जवाब आ चुका है। तो पैंतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, प्रतिवर्तन कहते हैं, प्रतिवर्तन। नेक्स्ट, पौधों में प्रकाश की ओर गति क्या कहलाता है? देखिए ये प्रश्न इस बार हंड्रेड परसेंट पूछेगा इस चैप्टर से, ये जो क्वेश्चन है सॉरी इस क्वेश्चन से हंड्रेड परसेंट पूछेगा। पौधों में प्रकाश की ओर गति क्या कहलाती है? VVI है। ऑप्शन नंबर ए है गुरुत्वानुवर्तन, बी है वृद्धि, सी है प्रकाश अनुवर्तन, डी है प्रतिवर्तन। तेजी में एक बार बताइए कि पौधों में प्रकाश की ओर गति क्या कहलाती है? तेजी में कमेंट करना है सभी को। संजीत यादव, अकमल हुसैन, तारा प्रवीण, प्रिंस। छत्तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, प्रकाश अनुवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट देखिए सैंतीस नंबर, पौधों में पाए जाने वाली गति। ऑप्शन नंबर ए प्रकाश अनुवर्तन, बी गुरुत्वानुवर्तन, सी है जल अनुवर्तन, डी है इनमें से सभी। तेजी में कमेंट कीजिए कि पौधों में पाए जाने वाली गति। ऑप्शन नंबर ए प्रकाश अनुवर्तन, बी गुरुत्वानुवर्तन, सी है जलानुवर्तन, डी इनमें से सभी। तेजी में कमेंट कीजिएगा। सैंतीस नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। पौधों में पाए जाने वाली गति प्रकाश अनुवर्तन, गुरुत्वानुवर्तन और जलानुवर्तन, तीनों ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। ठीक है, संजीत यादव का बिल्कुल सही जवाब है। अड़तीस नंबर प्रश्न, जड़ों में जड़ों का अधोगामी वृद्धि होता है, अधोगामी वृद्धि। ऑप्शन नंबर ए प्रकाश अनुवर्तन, बी गुरुत्वानुवर्तन, सी है जलानुवर्तन, डी है रसायन अनुवर्तन। 2019 का यह क्वेश्चन है। नए स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वायरल क्वेश्चन या पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम दोनों का लिंक दिया गया है। नेक्स्ट, तो अड़तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गुरुत्वानुवर्तन। गुरुत्वानुवर्तन बिल्कुल सही जवाब होगा। अकमल हुसैन, तारा प्रवीण का बिल्कुल सही जवाब है। प्रिंस। चलिए नेक्स्ट सभी लोग जवाब दीजिए। पादप हार्मोन्स क्या कहलाते हैं? Option number A enzyme, B है फेरोमोन, सी है फाइटो हार्मोन, डी है इनमें से सभी। तेजी में कमेंट कीजिएगा कि पादप हार्मोन्स क्या कहलाते हैं।
तो उनचालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा पादप हार्मोन्स क्या कहलाते हैं? ऑप्शन नंबर डी इनका सही जवाब हो जाएगा। इनमें से सभी, इनमें से सभी। गुड इवनिंग मिराज शेख, चीकू। चलिए चालीस नंबर प्रश्न देखिएगा, किस हार्म-, हार्मोन की मदद से बड़े आकार के फल एवं फूल उगाए जाते हैं? किस हार्मोन से बड़े आकार का, बड़े बड़े जो फल होते हैं और फूल उगाए जाते हैं? Option number A gibberellins, B auxin, C cytokinin, D इनमें से कोई नहीं। तेजी में गुड इवनिंग सभी को। टोटल आज हम लोग 142 क्वेश्चन करने वाले हैं आज के LIVE CLASSES में, अभी के LIVE CLASSES में, इसीलिए तेजी में जवाब देते रहिए सभी लोग। मिराज, तारा, संजीत, प्रिंस। तो 40 नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। जिबरेलिन्स हार्मोन की मदद से बड़े बड़े आकार का फल एवं फूल हम लोग उगा सकते हैं। ऑक्सीन पौधों में कहाँ संश्लेषित होता है? ऑप्शन नंबर ए प्ररोह के अग्रभाग में, बी है जड़ों के अग्रभाग में, सी पत्तियों में, डी है इनमें से कोई नहीं। अनिश कुमार हेलो लिख रहे हैं, तो अनिश कुमार अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वायरल क्वेश्चन या पीडीएफ के लिए या किसी भी जानकारी के लिए ये व्हाट्सएप नंबर से अवश्य ज्वाइन हो जाइएगा। चौरानवे सात सौ बत्तीस चौवन जीरो उनासी, फटाफट से स्क्रीनशॉट मार लिए, मार लीजिए सभी लोग। मिराज शेख सी बता रहे हैं, संजीत यादव, प्रिंस, सभी लोग कमेंट कर रहे हैं। तो इसका जो तारा प्रवीण का भी जवाब आ चुका है। तो इकतालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा। ऑक्सीन पौधों में कहाँ संश्लेषित होता है? तो प्ररोह के अग्रभाग में। बयालीस नंबर प्रश्न, यह पौधों के तनों की लंबाई में वृद्धि करता है। Option number A auxin, B gibberellins, C है ए और बी दोनों, डी साइटोकिनिन। तेजी में कमेंट करते रहिए सभी लोग। प्रिंस बी बता रहे हैं, अनीस कमेंट करते रहिए सारे प्रश्नों को। चीकू का भी जवाब आ गया है, मिराज शेख। तो बयालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पौधों की तनों की लंबाई के लंबाई में वृद्धि के लिए ऑक्सीन एवं जिब्रेलिन्स दोनों हार्मोन की जरूरत होती है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब होगा। तैंतालीस, यह हार्मोन में पर्णहरित क्लोरोफिल का लंबे समय तक नष्ट नहीं होने देता है। यह आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट इस बार पूछ सकता है। Option number A cytokinin, B auxin, C gibberellins, D इनमें से सभी। तेजी में कमेंट कीजिए। और आज का जो एक सौ बयालीसों प्रश्न आप लोग को करवा रहे हैं, सारे प्रश्नों को करना है। देखिएगा डायरेक्ट आपके एग्जाम में यहीं से सारा प्रश्न पूछा जाएगा। आप लोग के लिए डेली नया नया पीडीएफ बना रहे हैं, तो सभी लोग को क्या करना है, कमेंट करते रहिएगा। तो तैंतालीस का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। यह हार्मोन पर्णहरित, क्या लिखा है कि पर्णहरित को लंबे समय तक नष्ट नहीं होने देता है, क्लोरोफिल को नष्ट नहीं होने देता। कौन? तो साइटोकिनिन। ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। नेक्स्ट, इस हार्मोन के प्रभाव से पत्तियाँ मुरझा जाती है। किस हार्मोन के पत्तियाँ से जो है, हार्मोन के प्रभाव से पत्तियाँ मुरझा जाती है? Option number A auxin, B gibberellins, C है साइटोकिनिन, डी है एबिस्कस एसिड।
चौवालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा option number D, abscisic acid के कारण क्या होता है, पत्तियाँ मुरझा जाती है। एबिस्कस एसिड जो हार्मोन है इसके कारण पत्तियाँ मुरझा जाती है। पैंतालीस नंबर प्रश्न, कौन सा हार्मोन हृदय की धड़कन बढ़ा देता है? ऑप्शन नंबर ए है एड्रेनलिन, बी है इंसुलिन, सी है थायरॉक्सिन, डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये तो आप लोग को याद ही रहना चाहिए। जब आप लोग एग्जाम देने जाते हैं तो आप लोग का हृदय का धड़कन कौन सा हार्मोन बढ़ा देता है? चलिए सिंपल में बताइए सभी लोग। चीकू, मिराज, रॉयल, रॉयल माझर, तारा प्रवीण, सभी लोग कमेंट कर रहे हैं। तो 45 नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, एड्रेनलिन। चलिए नेक्स्ट 46 नंबर, किस हार्मोन के कारण पत्तियाँ अधिक समय तक हरी और ताजी रहती है? Option number A auxin, B gibberellins, C cytokinin, D ethylene. जितने स्टूडेंट LIVE CLASSES कर रहे हैं वो मुझे पर्सनली मैसेज करिएगा, इसलिए क्योंकि उसका नंबर सेव रहेगा। तो अगर आप लोग कभी मैसेज कीजिएगा या कॉल कीजिएगा तभी उसका रिसीव किया जाएगा एग्जाम के समय में भी। अगर कोई फालतू स्टूडेंट उस समय मैसेज करता है तो उस समय उसका हम रिप्लाई नहीं देते हैं, इसीलिए आप लोग हमें पर्सनली मैसेज कीजिएगा ताकि आप लोग का हम नाम के साथ सेव कर लें, ठीक है। छियालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, साइटोकिनिन। साइटोकिनिन हार्मोन जो है पत्तियों को अधिक समय तक हरी और ताजी रहने देता है। यही जो है क्लोरोफिल को, पर्णहरित को क्या होता है, ज़्यादा समय तक हरा रखता है, सूखने नहीं देता है। विजय कुमार पंडित छियालीस का सी बता रहे हैं। चलिए बिल्कुल सही जवाब है। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और इस WhatsApp group से जुड़ना मत भूलिएगा। यहीं पर आपको वायरल क्वेश्चन हो या फ्री पीडीएफ नोट्स हो या कोई भी जानकारी हो, यहीं मिलेगा। सैंतालीस, यदि पौधे के स्तंभ का शीर्ष काट दिया जाए तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, लंबाई में वृद्धि रुक जाएगी, बी लंबाई में वृद्धि सामान्य रहेगी, सी लंबाई में वृद्धि तेजी हो जाएगी, डी इनमें से कोई नहीं। क्लास के बाद मैसेज करना है व्हाट्सएप पे, अभी नहीं। विजय कुमार पंडित, अनीस, मीरा, मिराज शेख, प्रिंस। तो देखिए सैंतालीस नंबर स्क्रीनशॉट फटाफट से मार लीजिए। जो नंबर दिए हैं, जो लोग नए होंगे मैसेज कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन होकर मैसेज कर दीजिएगा मुझे। तो सैंतालीस नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, लंबाई में वृद्धि रुक जाएगी। नेक्स्ट, यदि पौधों पर एबिस्कस एसिड का छिड़काव किया जाए, कौन सा एबिस्कस एसिड का अम्ल का छिड़काव किया जाए तो क्या होगा? ये प्रश्न जो है इस बार के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन नंबर ए है पत्तियों लंबे समय तक हरी रहेगी, बी है पत्तियाँ का आकार बढ़ेगा, सी पत्तियाँ मुरझा जाएगी, डी इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि यदि पौधों पर एबिस्कस एसिड का छिड़काव किया जाए तो क्या होगा। और आप लोग के लिए जो 10 मिनट का वीडियो बना रहे हैं वो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, क्योंकि वो प्रश्न जो है बहुत ही चुनिंदा प्रश्न है और हर बार वही प्रश्न से पूछता है ज़्यादातर।
आप लोग के लिए ट्रिक का वीडियो रेडी है, डेट वाला, वो वीडियो कल अपलोड कर देंगे, ठीक है, या हो सकता है तो रात में भी अपलोड कर सकते हैं। तो अड़तालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, पत्तियाँ मुरझा जाती है, विस्कस एसिड के छिड़काव से पत्तियाँ मुरझा जाती है। ऑप्शन नंबर सी तारा प्रवीण का, मिराज शेख का, रॉयल माझर का सही जवाब है। उनचास, यह हार्मोन पौधा में कोशिका के विभाजन को रोकता है। कोशिका विभाजन को कौन रोकता है? Option number A abscisic acid, B ethylene, C auxin, D cytokinin. और ये पीडीएफ आप लोग को मिल जाएगा रात में, ठीक है। पीडीएफ के लिए आप लोग को टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, ये पीडीएफ आप लोग को दे देंगे रात में। रात का जब लाइव का क्लासेस खत्म हो जाएगा आठ बजे से, जो हम लोग का LIVE CLASSES है, ये क्लास जब खत्म हो जाएगा उसके बाद हम पीडीएफ ग्रुप में सेंड कर देंगे। कल रात में भी सेंड किए थे, कम्युनिटी में जाकर सभी लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। क्या है कि जितना ज़्यादा ग्रुप है उस सभी ग्रुप में नहीं हम भेज सकते हैं, ठीक है। तो उनचास नंबर जो प्रश्न है इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, कोशिका विभाजन को एबिस्कस एसिड रोकता है। ऑप्शन नंबर ए, साइटोकिनिन नहीं होगा। पौधों में कोशिका दीर्घन एवं दीर्घन इस हार्मोन की मदद से होता है। Option number A auxin, B gibberellin, C ethylene, D A और बी दोनों। मोस्ट वीवीआई है, डायरेक्ट पूछेगा आपके एग्जाम में। कमेंट कीजिए सभी लोग फिलहाल कि पौधों में कोशिका दीर्घन इस हार्मोन की मदद से होती है। तेजी में प्रिंस, अनीस, मिराज। चलिए तो पचास नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ए और बी दोनों। पौधी, पौधा में जो कोशिका दीर्घन जो होता है किसके कारण होता है? तो ऑक्सीन और जिब्रेलिन्स दोनों हार्मोन के कारण। नेक्स्ट इक्यावन नंबर प्रश्न, उच्च स्तर के जीवों में विकसित तंत्रिका तंत्र होता है। ऑप्शन नंबर ए जिसमें होता है, बी किसमें होता है? ऑप्शन नंबर ए मस्तिष्क में, बी स्पाइनल कॉर्ड में, सी तंत्रिका और डी में से कोई नहीं। 2019 में यह प्रश्न पूछा हुआ प्रश्न है, 2019 में, 2017 में, 2011 में। तेजी में कमेंट कीजिएगा। उच्च स्तर के जीवों में विकसित तंत्रिका तंत्र होता है, कमेंट कीजिए। विजय, विजय कुमार पंडित, रॉयल माजर, अनीस, चीकू, प्रिंस। चलिए तो इक्यावन का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। इनमें से सभी उच्च स्तर के जीवों में विकसित तंत्रिका तंत्र क्या होता है? तो मस्तिष्क, स्पाइनल कॉर्ड और तंत्रिकाएं। और ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है। संजीत यादव ये बता रहे थे। चलिए बावन नंबर प्रश्न देखिएगा, यह हार्मोन गैस के रूप में पाया जाता है। कौन हार्मोन है जो कि गैस के रूप में पाया जाता है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन नंबर ए है लाइटोकाइनिन, बी है gibberellins, C auxin, D ethylene. तेजी में कमेंट कीजिए कि कौन सा हार्मोन जो है गैस के रूप में पाया जाता है।
मिराज शेख, विजय कुमार पंडित, संजीत यादव, चीकू, प्रिंस। बावन नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा, हार्मोन कौन? तो एथिलीन जो है गैस के रूप में पाया जाता है। नेक्स्ट, भागते या दौड़ते समय कौन सा हार्मोन सक्रिय होता है? देखिए ये डेली लाइफ का क्वेश्चन है। अगर हम लोग भागते हैं या दौड़ते हैं तो उस समय कौन सा हार्मोन हम लोग का रिलीज होता है, सक्रिय होता है? Option number A thyroxine, B है इंसुलिन, सी है एड्रेनलिन, डी है इनमें से कोई नहीं। ये प्रश्न कई बार पूछा है, ठीक है, 2022 में भी ये प्रश्न आया हुआ था सेकेंड सीटिंग में। तिरपन नंबर प्रश्न का जवाब दीजिए सभी लोग। तिरपन नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, एड्रेनलिन। एड्रेनलिन हार्मोन जो है भागते या दौड़ते समय क्या होता है? तो सक्रिय होता है। देखिए चौवन नंबर प्रश्न, बच्चों की शारीरिक वृद्धि में इस हार्मोन की महत्वपूर्ण भूमिका है। बच्चों की शारीरिक वृद्धि में किस हार्मोन की महत्वपूर्ण भूमिका? ऑप्शन नंबर ए वृद्धि हार्मोन, बी है थायरॉक्सिन, सी है एड्रेनलिन और डी है इंसुलिन। तेजी में कमेंट कीजिएगा कि बच्चों की शारीरिक वृद्धि में इस हार्मोन की महत्वपूर्ण भूमिका है, आखिर कौन सा हार्मोन है? तेजी में कमेंट कीजिए। किशन ए बता रहे हैं, मिराज शेख डी बता रहे हैं, प्रिंस बी, रॉयल माजहर ए। चौवन नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, वृद्धि हार्मोन जो है क्या होता है? बच्चों की शारीरिक वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पचपन, यह ग्रंथि अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण करता है। कौन जो ग्रंथि जो है अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण करता है? ऑप्शन नंबर ए थायराइड ग्रंथि, बी है पिट्यूटरी ग्रंथि, सी है एड्रेनल ग्रंथि और डी है इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा कि कौन सा ग्रंथि जो है अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण करता है। बिल्कुल ये पूरा बायोलॉजी का 142 प्रश्न है, टोटल 142 प्रश्न है बायोलॉजी का। दो दिन से इस पीडीएफ को हम बना रहे हैं आप लोगों के लिए, दो दिन से पूरा लगभग चार से पाँच घंटा इस पीडीएफ को बनाने में लगा है। कल दो घंटा बनाए थे आप लोगों का, जब LIVE CLASSES खत्म हो गया था तो उसके बाद एक वीडियो बनाए आप लोग का ट्रिक का वीडियो, उसके बाद दो घंटा इस पीडीएफ को बनाए, फिर आज तीन घंटा बनाए इस पीडीएफ को। इसीलिए आज आप लोग का जो है लाइव नहीं हुआ है, बस ग्यारह बजे एक वीडियो अपलोड किए थे, वो वीडियो सभी लोग जरूर देखिएगा। पचपन नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यह ग्रंथि अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण करता है। कौन? तो पिट्यूटरी ग्रंथि। एक ट्रिक का वीडियो डाले थे उपधातु का, वो भी वीडियो आप लोग जरूर देख लीजिएगा। उपधातु का ट्रिक पूछता है, उपधातु तीन क्वेश्चन रहता है, उपधातु से तीन क्वेश्चन रहता है, और तो अगर आप लोग देख लीजिएगा तो उसका अपने वहाँ पर तीन नंबर आपका पक्का हो जाएगा, ठीक है। छप्पन, अंतःस्रावी स्रावी ग्रंथियां नालिका विहीन क्यों कहलाती है? ऑप्शन नंबर एक, क्योंकि इनका स्राव सीधे रक्त रक्त में स्रावित हो जाता है। बी, इनका स्राव नलिकाओं से होकर नहीं गुजरता है। सी, इनका स्राव रक्त परिसंचरण से सीधे अंग तक पहुंच जाता है। डी, इनमें से सभी। तेजी में कमेंट कीजिएगा कि अंतःस्रावी ग्रंथियां नलिका विहीन क्यों कहलाती है। तारा प्रवीण, चीकू, प्रिंस। छप्पन नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। अंतःस्रावी ग्रंथियां नलिका विहीन क्यों कहलाती है? इन सभी कारणों के कारण। याद रखिएगा, एक बार स्क्रीनशॉट मार लीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, ये मोस्ट vvi क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट एक बार आप लोग मार लीजिए सभी लोग। नेक्स्ट संतावन, हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया? vvi है, ये पूछा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए बैलिस एवं स्टार्लिंग, बी अरस्तु, सी है रॉबर्ट ब्राउन और डी है पोर्टर और ए है, देखिए ए यहाँ पर रिपीटेड हो गया, इसको छोड़ दीजिए। हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? तेजी में कमेंट कीजिए, तेजी में कमेंट करते रहना है कि हार्मोन शब्द का नामकरण आखिर किसने किया, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब होगा, बैलिसस एवं स्टार्लिंग ने हार्मोन शब्द का निर्माण किया था, सॉरी नामकरण किया था। अंठावन, दी न्यूरॉन के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? देखिए ये प्रश्न इस बार पूछ सकता है, ठीक है, डायरेक्ट इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न लगभग पांच से अधिक बार पूछा गया है, पांच से अधिक बार पूछा गया है। 2015 के, सॉरी 2010 के बाद बात की जाए तो 2015 से तो दो तीन बार पूछा होगा। The the neuron ये 2022 में भी किसी सीटिंग में पूछा गया था, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है लेकिन पूछा है, देख के बताएंगे तो पता चल जाएगा, ठीक है। तो दो जो न्यूरॉन के खाली, देखिए दो न्यूरॉन के मध्य जो खाली, दी नहीं दो होना चाहिए, दो न्यूरॉन के जो खा, मध्य खाली स्थान होता है उसे हम लोग सिनेप्स कहते हैं, सिनेप्स, एक्सॉन नहीं सिनेप्स। उनसठ, मेरु रज्जा के रक्षा कौन करता है? Most VVI question. Option number A है कशेरुक दंड, बी है क्रेनियम, सी है कार्पस कैलोसम, डी इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा कि मेरु रज्जु की रक्षा कौन करता है।
देखिए उनसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, कशेरुक दंड, ठीक है। देखिए उनसठ नंबर, सॉरी साठ, निम्न में कौन हार्मोन सर्वप्रथम अध्ययन किया गया? कौन सा हार्मोन को सर्वप्रथम अध्ययन किया गया? मोस्ट वीवीआई है। Option number A thyroxine, B है प्रोलैक्टिन, सी है सेक्रोटिन और डी है ऑक्सीटोसिन। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग, चीकू, रॉयल माझर, ता, तारा प्रवीण, प्रिंस। तो साठ नंबर जो प्रश्न है, प्रिंस, तारा प्रवीण, रॉयल माझर, चीकू, सभी लोग कमेंट कर रहे हैं। तो साठ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या? सेक्रोटिन। सेक्रोटिन हार्मोन का सर्वप्रथम अध्ययन किया गया था। कौन सा हार्मोन का? तो सेक्रोटिन का। इकसठ नंबर, डैश के बर्थ हार्मोन के नाम से जाना जाता है। किसे बर्थ हार्मोन के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर ए है थायरॉक्सिन, बी है प्रोलैक्टिन और सी है सेक्रोटिन और डी है ऑक्सीटोसिन। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा, किसे बर्थ हार्मोन के रूप में जाना जाता है? मोस्ट वीवीआई है। चीकू ए, प्रिंस बी। देखिए इकसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी होगा। ऑक्सीटोसिन को जो हम लोग क्या है बर्थ हार्मोन के रूप में जानते हैं, ऑक्सीटोसिन। तारा प्रवीण ए बता रहे थे, ऑप्शन नंबर डी होगा। बासठ, इनमें सॉरी किस हार्मोन के लिए आयोडीन का होना आवश्यक है? आयोडीन का होना किस हार्मोन के लिए? ऑप्शन नंबर ए है prolactin, B thyroxine, C secretin, D oxytocin. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आपके एग्जाम के लिए वीवीआई है। बासठ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, थायरोक्सिन। थायरोक्सिन याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट, नर जनन हार्मोन को हम लोग क्या कहते हैं, जबकि मादा जनन हार्मोन को क्या कहते हैं? तेजी में बताइए, नर जनन सॉरी नर जनन हार्मोन को क्या कहते हैं, फिर मादा जनन हार्मोन को बताइए। ऑप्शन नंबर ए है एस्ट्रोजेन, एंड्रोजेन, बी है एंड्रोजेन, एस्ट्रोजेन, सी है प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजेन और डी है प्रोजेस्ट्रॉन रिलैक्सिन। देखिए ये पहला जो है, ये पहला इधर पहले से जो आएगा इधर नर का होगा, इधर मादा का होगा। तो बताइए <clears throat> क्या होगा इसका सही जवाब?
तारा प्रवीण, प्रिंस। तिरसठ का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एंड्रोजेन। नर मादा, नर जनन हार्मोन कौन है? एंड्रोजेन। जबकि मादा जनन हार्मोन कौन है? तो एस्ट्रोजेन। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। चौसठ नंबर प्रश्न, किसी भी मादा के मूत्र में कौन सा हार्मोन उसके गर्भवती होने का प्रमाण देता है? कोई भी <clears throat> किसी भी मादा के जो मूत्र में कौन सा हार्मोन होता है उसे गर्भवती होने का प्रमाण देता है? ऑप्शन नंबर ए है एच सी जी, बी है एच सी टी और सी है एच पी एल और डी है H C N. V V I है, बताइए किसी भी मादा के मूत्र में कौन सा हार्मोन उसके गर्भवती होने का प्रमाण देता है? प्रिंस बी बता रहे हैं, तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। चौसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, एच सी जी बोलते हैं हम लोग, एच सी जी हार्मोन उसको गर्भवती होने का प्रमाण देता है। पैंसठ, निम्नलिखित में कौन सा पादप हार्मोन है? पादप hormone, option number A insulin, B thyroxine, C है एस्ट्रोजेन और डी है साइटोकिनिन। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि निम्नलिखित में कौन जो है पादप हार्मोन है। vvi है, तेजी में एक बार बताइए पादप हार्मोन। ये आपके एग्जाम में इस बार हंड्रेड परसेंट डिट्टो क्वेश्चन रहने वाला है, तेजी में। चलिए शाहजाद अंसारी डी बता रहे हैं, Prince D. Option number D बिल्कुल सही जवाब होगा, साइटोकिनिन जो है पादप हार्मोन है, पादप हार्मोन। छियासठ, हमारे शरीर में विभिन्न जैविक कार्यों का नियंत्रण कौन करता है? ऑप्शन नंबर किसके द्वारा होता है? ऑप्शन नंबर ए है रसायन द्वारा, बी तंत्रिका द्वारा, सी तंत्रिका और रसायन द्वारा, डी इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा।
सोते रहो घोड़े बेचकर।
देखिए तो छियासठ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, तंत्रिका और रसायन द्वारा। नेक्स्ट, रुधिर चाप इनमें से कौन नियंत्रित करता है? वीवीआई है। ऑप्शन नंबर ए है थाइमस, बी है थायराइड, सी है एड्रेनलिन और डी है वृषण। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए सभी लोग, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कमेंट कीजिए सभी लोग, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए बहुत अच्छा। सड़सठ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, रुधिर चाप को कौन नियंत्रित करता है? तो एड्रेनलिन, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। अड़सठ, पिट्यूटरी ग्रंथि नियंत्रित करता है। ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट इस बार पूछा जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए है एड्रेनल ग्रंथि, बी है थायराइड ग्रंथि, सी है हाइपोथैलेमस, डी इनमें से सभी। तेजी में एक बार कमेंट करिए और बताइएगा कि पिट्यूटरी ग्रंथि नियंत्रित होती है किससे? तारा प्रवीण, शहजाद अंसारी, प्रिंस। अड़सठ नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, पिट्यूटरी ग्रंथि जो नियंत्रित होती है वह हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस से। नेक्स्ट उनहत्तर, ऑक्सीन है, ऑक्सीन क्या है? vvi क्वेश्चन है, तेजी में कमेंट कीजिए, ऑक्सीन क्या है? ऑप्शन नंबर ए एक हार्मोन, बी वसा, सी एंजाइम, डी कार्बोहाइड्रेट। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा कि ऑक्सीन क्या है। प्रिंस सी बता रहे हैं, तारा प्रवीण ए, शहजाद अंसारी ए। उनहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑक्सीन क्या है? तो एक हार्मोन है। नेक्स्ट, पादप हार्मोन का उदाहरण, option number A pepsin, B adrenaline, C है ऑक्सीन और डी है टेस्टोस्टेरोन। तेजी में कमेंट कीजिएगा कि पादप हार्मोन का उदाहरण क्या है। Option number A pepsin, B adrenaline, C auxin, D है टेस्टोस्टेरिन, टेस्टोस्टेरोन है, सॉरी टेस्टोस्टेरोन। तेजी में कमेंट करना सभी को। पादप हार्मोन का उदाहरण बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तेजी में एक बार कमेंट कीजिए सभी लोग।
सत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा पादप हार्मोन का उदाहरण कौन है? तो ऑक्सीन, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। इकहत्तर, वृषण द्वारा स्रावित hormone, option A testosterone, B है प्रोजेस्ट्रोन और सी है एस्ट्रोजन और डी है प्रोलैक्टिन। ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है, तो एक बार कमेंट कीजिए द्वारा स्रावित हार्मोन। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए सभी लोग। शहजाद अंसारी, तारा प्रवीण, प्रिंस, गुलनाज खातून, जितने भी लोग हैं, रॉयल माझर, मिराज शेख, किशन। इकहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, वृषण द्वारा क्या स्रावित होता है? तो टेस्टोस्टेरोन। ग्वाइटर तथा घेघा किसके कारण होता है? ये प्रश्न इस बार के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट चांस है इस प्रश्न का पूछने का। ऑप्शन नंबर ए चीनी की कमी से, बी आयोडीन, सी रक्त की कमी और डी है मोटापा। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग, ग्वाइटर, ग्वाइटर अथवा घेघा जो है किसके कमी से होता है? तेजी में। तारा प्रवीण, शहजाद अंसारी, चीकू, प्रिंस। तो बहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है, आयोडीन की कमी से ग्वाइटर अथवा घेघा होता है। तिहत्तर, तंत्रिका कोशिका क्या कहलाती है? Option number A cyton, B है न्यूरॉन, सी है एक्सॉन और डी है डेंड्राइट। तेजी में कमेंट कीजिएगा सभी लोग कि तंत्रिका कोशिका क्या कहलाती है। तंत्रिका कोशिका क्या कहलाती है, तेजी में बताना है सभी को। Shahzad Ansari B, Prince B. तो तिहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन कहलाती है, ऑप्शन नंबर बी। चौहत्तर नंबर प्रश्न, न्यूरॉन की ताराकाट स्टार शेप्ड रचना क्या कहलाती है? Option number A cyton, B neuron, C axon, D dendrite. ये जो ताराकाट रचना होता है इस तरह का, इधर से इधर निकला हुआ रहता है, इधर और नीचे, तो यही इसको ताराकाट बोलते हैं। वह क्या कहलाता है? Option number A cyton, B neuron, C axon और डी है डेंड्राइट। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। Shahzad Ansari D, Tara Praveen D, Prince D. देखिए तो चौहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, साइटॉन, उसको हम लोग बोलते हैं साइटॉन, साइटॉन बोलते हैं। नेक्स्ट देखिएगा पचहत्तर नंबर प्रश्न, <clears throat> साइटॉन के सबसे लंबे तंतु को क्या कहते हैं? Option number A axon, B dendrite, C synapse, D इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए और बताइएगा कि साइटॉन के सबसे लंबे तंतु को क्या कहते हैं।
बहुत अच्छा, पचहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साइटॉन के सबसे लंबे तंतु को हम लोग एक्सॉन बोलते हैं, एक्सॉन। नेक्स्ट, न्यूरॉन में छोटे छोटे शाखित प्रवा-, प्र-, प्रवर्धन होते हैं। Option number A axon, B dendrite, C cyton और डी है सिनैप्स। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा कि न्यूरॉन में छोटे छोटे शाखित प्रवर्धन होते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं। प्रिंस का जवाब आ चुका है, शहजाद, चीकू। ये सारे प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सारे प्रश्न को आप लोग कर लीजिए, ठीक है। रात में हम आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे और जितने भी वीडियो अपलोड कर रहे हैं सारे वीडियो को आप लोग देखिए, ठीक है। वीडियो आप लोग के लिए कल से 10 मिनट का वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपलोड करेंगे, ठीक है। तो सारे वीडियो को देखना है, दोस्तों में भी शेयर करते रहिएगा उसको। छिहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। न्यूरॉन में छोटे छोटे शाखित प्रवर्धन क्या कहलाते हैं? तो डेंड्राइट कहलाते हैं, डेंड्राइट, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। सतहत्तर, यह संवेदी अंगों से संवेदना ग्रहण करता है। Option number A dendrite, B axon, C है साइटॉन, डी है इनमें से कोई नहीं। तो तेजी में कमेंट करना है कि कौन जो है संवेदी अंग से संवेदना ग्रहण करता है। यह संवेदी अंगों से संवेदना ग्रहण करता है कौन, कमेंट कीजिए। तारा प्रवीण, प्रिंस, आजाद अंसारी। सतहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए डेंड्राइट, जिसको हम लोग द्रुमिका बोलते हैं, वह संवेदी अंगों से क्या संवेदना ग्रहण करता है। नेक्स्ट, विद्युत आवेगों को साइटोन से दूर ले जाने जाना किनका काम है? Option number A dendrite, B axon, C synapse, D इनमें से कोई नहीं। तेजी में कमेंट कीजिए कि विद्युत आवेगों को साइटोन से दूर ले जाना किनका काम है। तो अठहत्तर नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, option number B axon. Next देखिए आप लोग उनासी, एक्सॉन में से कौन सा रासायनिक पदार्थ निकलता है? Option number A acetylcholine, B है थायरोक्सिन, सी है वृद्धि हार्मोन, डी इनमें से कोई नहीं। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग कि एक्सॉन से कौन सा रासायनिक पदार्थ निकलता है। टोटल हम लोग सौ प्रश्न अभी कर लेते हैं, ठीक है। चालीस प्रश्न का आपको वीडियो बनाकर दे देंगे, वीडियो बनाकर।
चलिए उनासी नंबर प्रश्न, एक्सोन में कौन सा रासायनिक पदार्थ निकलता है? उनासी नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा एसिटिलीन। शहजाद अंसारी, चीकू, प्रिंस, सभी लोगों का बिल्कुल सही जवाब था। अस्सी नंबर, मस्तिष्क का सोचने वाला भाग शरीर के बाकी भागों से कैसे जुड़ा होता है? ऑप्शन नंबर ए धमनियों से, बी तंत्रिकाओं से, और सी है ए और बी दोनों से, डी इनमें से कोई नहीं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्लास के बाद आप लोग के लिए कुछ विशेष चीज़ है, ठीक है, तो उसमें वहाँ पे बताएंगे, इसीलिए आप लोग क्लास के बाद मुझे मैसेज कीजिएगा। तो अस्सी नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा तंत्रिकाओं से। नेक्स्ट इक्यासी नंबर प्रश्न, प्रतिवर्त क्रिया क्या है? ऑप्शन नंबर ए लार आना, बी रक्त दान, सी हृदय गति, डी इनमें से सभी। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग, प्रतिवर्त क्रिया क्या है? तेजी में कमेंट करिए सभी लोग कि प्रतिवर्त क्रिया क्या है। इक्यासी नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें से सभी, लार आना, रक्तदान, हृदय गति, ये सभी क्या है? तो प्रतिवर्त क्रिया है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। बिरासी नंबर प्रश्न, कोमल मस्तिष्क सुरक्षित रहता है। ऑप्शन नंबर ए मस्तिष्क गुहा में, बी है सेरिब्रम में, सी है सेरिबेलम में, डी है इनमें से कोई नहीं। एक बार तेजी में कमेंट कीजिए और बताइएगा कि, कि कोमल मस्तिष्क सुरक्षित हो रहता है कहाँ पर? चीकू डी बता रहे हैं, Shahzad Ansari C, Prince B. बिरासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए कोमल मस्तिष्क सुरक्षित रहता है कहाँ पर? तो सेरिब्रम, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, सेरिब्रम इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। तिरासी, सोचने एवं स्मरण इत्यादि क्रियाओं का नियंत्रित नियंत्रण कौन करता है? Option number A cerebellum, B cerebrum, C मध्य मस्तिष्क, डी इनमें से कोई नहीं। तेजी में बताइए कि सोचने एवं स्मरण इत्यादि क्रियाओं को नियंत्रण कौन करता है? तिरासी नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, सेरिब्रम। सेरिब्रम सेरिब्रम बिल्कुल सही जवाब होगा। चौरासी, अवटु ग्रंथि को थायरॉक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आवश्यक क्या है? Option number A sodium, B chlorine, C phosphorus, D इनमें से सभी। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। चलिए हम नब्बे ही प्रश्न करते हैं, ठीक है, नब्बे प्रश्न, तो वहाँ पे पचास प्रश्न हो जाएगा, पचास प्रश्न को एक साथ करवा देंगे।
अभी थोड़ा मुझे एक ज़रूरी काम आ गया, इसीलिए ज़्यादा प्रश्न नहीं करवा रहे आप लोगों को, नहीं तो अभी यहाँ पे खत्म ही कर देते हैं। तो चौरासी नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा क्लोरीन। अवटु ग्रंथि को थायरॉक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आवश्यक क्या है? तो क्लोरीन। पचासी नंबर, यह ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण करता है कौन? Option number A cerebellum, B cerebrum, C मध्य मस्तिष्क, डी है मस्तिष्क स्टेम। तेजी में एक बार कमेंट कीजिएगा कि कौन जो है ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण करता है। पचासी नंबर प्रश्न, सभी लोग कमेंट करते रहिए, सेरिबेलम सही जवाब होगा। सेरिबेलम, सेरिबेलम बिल्कुल सही जवाब था। छियासी, यह अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करता है कौन? Option number A medulla oblongata, B है सेरी सेरिब्रम, डी है सेरिबेलम, डी है क्रेनियम। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि कौन जो है अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करता है। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग। छियासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, मेडुला ओबेलेंगेटा जो है क्या है, यह अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रण करता है। सतासी, खांसना कैसी क्रिया है? ऑप्शन नंबर ए ऐच्छिक, बी अनैच्छिक, सी है ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए कि छींकना जो है किस तरह का क्रिया है। देखिए सतासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, अनैच्छिक, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है। अठासी, शरीर का संतुलन बनाए रखता है। Option number A cerebellum, B cerebrum, C है क्रेनियम, डी मस्तिष्क स्टेम। तेजी में कमेंट कीजिए सभी लोग, शरीर का संतुलन कौन बनाए रखता है। जो लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करते चलना है और फ्री पीडीएफ नोट्स के लिए WhatsApp group में ज्वाइन हो जाना है। अठासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, option number A, option number A इसका सही जवाब होगा। शरीर का संतुलन कौन करता है? तो सेरिबेलम, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। नवासी, वह पथ जिसमें न्यूरॉन के आवेग का वहन होता है। ऑप्शन नंबर ए आवेग ग्रहण, बी संवेदना मार्ग, सी प्रतिवर्ती चाप, डी इनमें से कोई नहीं। तेजी में एक बार कमेंट कीजिए, वह पथ जिसमें न्यूरॉन के आवेगों का वहन होता है।
नवासी का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही जवाब है शहजाद अंसारी और प्रिंस का। चलिए लास्ट प्रश्न आप लोग के लिए होमवर्क प्रश्न के रूप में जो हम लोग डेली देते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियों से क्या स्रावित होता है। देखिए जब ये लाइव खत्म होगा उसके बाद ज्वाइन होकर वहाँ पर आपको कमेंट कर देना है, आंसर आप लोग याद कर लीजिए और वहाँ पर आप लोगों को कमेंट कर देना है कि नब्बे प्रश्न का क्या आंसर होगा। ठीक है, यही आपका एक होमवर्क प्रश्न है, अंतःस्रावी ग्रंथ से क्या स्रावित होता है। ऑप्शन नंबर ए है एंजाइम, बी है जल, सी है एसिटिलकोलिन, डी हार्मोन। नए स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्री पीडीएफ नोट्स या वायरल क्वेश्चन या किसी भी जानकारी के लिए इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा या डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप लिंक, Telegram link दिया गया है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं, नहीं तो यूट्यूब के अबाउट सेक्शन से। तो बस आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हम लोग कोई नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।